अगले कॉलर के पास चलते हैं। नमस्कार,
हाँ ठीक।
बोलिए,
हाँ
आप लाइव में जुड़ चुके हैं।
हाँ, लाइन में तो हैं।
हाँ, क्या कहना है आपको?
कहना यही है कि पहले तो आपको धन्यवाद देंगे ऐसा प्रोग्राम लाने के लिए, बधाई।
हाँ,
और इसके बाद हम कहेंगे कि Congress में अभी नेता देश में है कहा, तो सब देश के गद्दार भरे हुए हैं उसमें, देश को बेचने के लिए हैं, चाहे जिस रास्ते से बेचे। सबसे पहले आपके TV चैनल के माध्यम से मैं रिक्वेस्ट करूंगा देश के नागरिकों से कि एक भी कांग्रेसिया को लोग वोट नहीं दे।
धन्यवाद। हम यहाँ स्वागत है, आप देख रहे हैं Bindas Bol और Bindas में हम मुद्दा लेकर आए कि maharashtra में जिस प्रकार से lbt के नाम पर अब ये षड्यंत्र देश भर में सब जगह पर लाने की तैयारी हुई है, इसको व्यापारियों ने विरोध करने की जरूरत है। व्यापारी इसको जो विरोध कर रहे हैं, इसको आम व्यक्ति ने साथ देने की जरूरत है, मीडिया ने उनके लिए आवाज उठाने की जरूरत है, क्योंकि ये lbt केवल lbt स्थानिकरण नहीं है, ये विदेशी षड्यंत्र का बड़ा हिस्सा है। कॉलर के पास चलते हैं, आप भी कॉल कर सकते हैं। नमस्कार, बोलिए, क्या कहना है?
हेलो, नमस्कार Suresh जी, राजकमल बात कर रहा हूँ मीरा रोड से।
हाँ हाँ,
lbt मीरा भाईंदर में 2010 से लागू है और अभी जो चल रहा है वो इतना इसमें मतलब ये पेनफुल है कि पूछो मत। इसमें अभी एक तो रेट का जो डिफरेंस आ रहा है, क्योंकि लोग आउटसाइड से आते हैं, उसके खाली करते हैं और चले जाते हैं।
हाँ,
जो 4-4 टका का माल है वो विदाउट मार्जिन के है, और जो इसमें रेट का डिफरेंस आ रहा है सबसे बड़ा। और एक छोटे व्यापारी को इसमें अकाउंट्स मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो रहा है। और एक महीना हो गया है।
आप खुद व्यापारी हैं, आप खुद व्यापारी हैं।
हाँ, मैं व्यापारी भी हूँ और आपका नागरिक पत्रकार भी हूँ। मैंने इस पे मतलब इसका पड़ताल किया था, तो इसमें इतना छोटे छोटे व्यापारी जो आते हैं उनको मतलब इतना परेशानी होता है कि आप चीज लेके आओ, वो आदमी अकेला आदमी काम करने वाला अपना दुकान बंद करके और ये म्युनिसिपैलिटी ऑफिस में lbt विभाग में चक्कर काटते हैं और उनको ये इतना तकलीफ हो रहा है। और आज एक महीना हो गया, इस पे कोई डिसीजन ही नहीं हो रहा है। तो आगे इस पे क्या होने वाला है सर?
बिल्कुल, ये कुछ जो होना है वो आपके पक्ष में होना चाहिए, हमारे पक्ष में होना चाहिए, देश के पक्ष में होना चाहिए, इसलिए ये कार्यक्रम है और इसलिए आप सब आवाज उठाइए, हम चाहते हैं। लेकिन ये WalMart के पक्ष में हो, FDI के पक्ष में हो, ये बड़ी बड़ी कंपनियों को Bharat का बाजार खुला करने के पक्ष में हो, इसलिए बड़ा षड्यंत्र चल रहा है। लेकिन इस देश का अगर आदमी एक साथ साथ आता है तो यह संभव है कि इसको रोका जाए। अगले कॉलर के पास चलते हैं।
नमस्कार।
मैं कोल्हापुर से घनश्याम भाई बात कर रहा हूँ, व्यापारी महासंघ से।
हाँ बोलिए घनश्याम भाई।
आज जो maharashtra गवर्नमेंट ने ये ऑक्ट्राई के बदले lbt टैक्स लगाया हुआ है और पिछले लगातार 25-26 दिनों से maharashtra के सभी कॉर्पोरेशन एरियाज में जो व्यापारी लोग स्ट्राइक पे गए हुए हैं, बेमीडिया हड़ताल पे गए हुए हैं, इसकी शुरुआत कोल्हापुर में 2011 से चल रही है।
हाँ।
पहले भी हम लोगों ने 15 दिन का बंद कर दिया, मुख्यमंत्री ने हमें आश्वासन दिया, फिर भी वो लोग कुछ भी नहीं कर रहे।
हाँ।
व्यापारियों का टैक्स देने में कोई विरोध नहीं है, सिर्फ टैक्स के नाम पर इंस्पेक्टर राज लाया जा रहा है, Corruption बढ़ाने वाला lbt नाम का local body tax लाया जा रहा है, जो दुनिया में कहीं नहीं है, Congress के शासित राज्यों में भी नहीं है। वो सब जबरदस्ती मुंबई और अदर बड़े बड़े शहरों में लगाया जा रहा है हमारे यहाँ। तो इसके ऊपर हम व्यापारियों ने बहुत से आंदोलन किए हैं। पहले भी हम 2011 से कोल्हापुर में शुरुआत हुई थी, 14 दिन का बंद रखा गया था। बाद में हम लोगों ने सीएम के ऊपर भरोसा किया, फिर भी सीएम आज 2 साल से हमारी बात नहीं सुन रहे। फिर से हम आज 9वां दिन है हमारा कोल्हापुर में भी स्ट्राइक का। यहाँ लोगों को बड़े बड़े मॉल सभी बंद है, सभी व्यापारी एक ताकत से लड़ रहे हैं। हमने कल ही कैंडल मार्च भी निकाला था। इससे आगे हम सरकार को खुद का नुकसान और जनता को तकलीफ नहीं देंगे। एक दिन से अगर सरकार नहीं मानेगी तो एक रुपया भी वैट नहीं भरेंगे और महात्मा Gandhi जी का असहकार आंदोलन इस देश में फिर से छेड़ा जाएगा और सरकार की आर्थिक नाकाबंदी करेंगे और सरकार को झुकना पड़ेगा। टैक्स व्यापारी अपने जेब से नहीं भरता, वो जनता से वसूल करके भरता है। We are real collector, हम लोग कलेक्टर है, बिना पैसे के हम कलेक्ट करके दे रहे हैं और जनता की जेब से हम और महंगाई नहीं बढ़ाना चाहते, इसीलिए हम lbt का विरोध कर रहे हैं। एक अगर lbt लगाएंगे तो एक दुकानदार को कम से कम 5,000 रुपए का आदमी रखना पड़ेगा। ऐसे 25,000 दुकानदार कोल्हापुर सिटी में है तो उनका करोड़ों रुपए का खर्चा वो व्यापारी अपने जेब से नहीं डालेगा, कस्टमर से जेब से निकालेगा। तो 5% जो टैक्स लगा रहे हैं वो और अनदर 5% ऐसा 10% महंगाई बढ़ेगी। इससे बड़ी बात यह है कि Corruption जो ऑलरेडी बढ़ा हुआ है इस देश में और ज्यादा बढ़ेगा और वापस इंस्पेक्टर आ जाएगा। इसके विरोध में हम लोग lbt के लिए है। हम लोगों ने तन मन धन से हम सरकार से लगातार बातचीत करें, लेकिन सरकार गेंदे की कतली हो गई है। उसे सिर्फ प्रशासनिक लोगों की बातें समझ में आती है, सेक्रेटरी के सिवा हमारे जो पृथ्वीराज बाबा है सीएम, वो सिर्फ मौनी बाबा है। वो एक तो हाईकमान Congress की सुनते हैं या फिर सेक्रेटरियों की सुनते हैं। कोल्हापुर में आदर्श से लेकर maharashtra में बहुत सारे घोटाले हुए हैं। जो शिवाजी महाराज और संतों का राज्य था, ये अभी सब लुटेरों का राज हो चुका है। maharashtra में सबसे ज्यादा और दुनिया में कहीं नहीं वो एनवायरमेंट टैक्स भी लगाया हुआ है 15 साल के ऊपर की गाड़ियों को। जनता अब इससे आगे कुछ सहन करने के मानसिकता में नहीं है। और अगर मुख्यमंत्री साहब को हम यही प्रार्थना करेंगे हमारी महालक्ष्मी माता से, हम लोगों ने यहाँ पे महालक्ष्मी को अभिषेक भी किया और विनती भी की है माता को कि जल्द से जल्द सीएम को सद्बुद्धि दे और वो जनता की परेशानी समझे और lbt टैक्स वापस ले। यही हमारी मनोकामना है।
धन्यवाद, धन्यवाद।
आपने महालक्ष्मी माता का, देवी का अभिषेक किया आप कह रहे हैं, लेकिन यहाँ राज्यकर्ताओं के पास तो WalMart की लक्ष्मी पहले पहुंच चुकी है। उसकी ईमानदारी उनके लिए अनिवार्य है, क्योंकि उसको वापस लौटाने की हिम्मत इस देश के किसी राजनेता में नहीं है। लक्ष्मी तो जरूर कोल्हापुर की आंखें खोलेगी, लेकिन इनकी अंधी लक्ष्मी इनको अंधे रास्ते पर लेके जा रही है। रही बात पृथ्वीराज चौहान की, उनका क्या कहना, ये तो मनमोहन सिंह के मौनी के दूसरे अवतार है और वो आपकी या लक्ष्मी की बात नहीं सुनते। उनकी लक्ष्मी तो दिल्ली में बैठी है, इसलिए यहां से आदेश आएगा तो ही कुछ होना है। चलते हैं अगले कॉलर के पास। नमस्कार,
सर नमस्कार।
बोलिए।
सर मैं ये बात कह रहा हूँ, जब सानिया मिर्जा एक प्रॉपर ड्रेस के अंदर बैडमिंटन का खेल खेलती है तो उसके ऊपर आरोप लगते हैं।
हाँ,
जब सलमान खान, आमिर खान और शाहरुख खान जब खेलते हैं तो उनके ऊपर आरोप क्यों नहीं सर?
नहीं, ये आज के विषय से इसका क्या संबंध है?
संबंध ये है सर कि फिल्मों के अंदर जो ड्यूल सॉन्ग चल रहे हैं।
चलिए, धन्यवाद। मैं कॉलर को बार बार कहता हूं कि हम जानते हैं कि आप विभिन्न विषयों पर बोलना चाहते हैं, पिछले किसी विषय पर आप कॉल करना चाहते थे, वो विषय खत्म हो चुका है। आज हम lbt पर बात करें और इसी विषय पर अगर कॉल करें तो ज्यादा अच्छा होगा। हम आपको परिणाम दिखाते हैं कि क्या परिणाम हो गया अगर ये ऐसा ही चलता रहा तो।
Bharat के व्यापारियों की कमर टूट जाएगी। भारतीय व्यापारियों पर छोटे छोटे गैर कानूनी टैक्स लगाकर उन्हें बाजार से खत्म करना है ताकि WalMart जैसी कंपनियों के व्यवसाय को बढ़ाया जा सके। जब देश के छोटे व्यापारी खत्म हो जाएंगे तो खुद ब खुद ही लोग WalMart और टेस्को जैसी कंपनियों की दुकानों से दैनिक जीवन का सामान खरीदने पर मजबूर हो जाएंगे। देश का बाजार विदेशी कंपनियों के हवाले हो जाएगा। जब सरकारें देश के व्यापारियों पर छोटे छोटे और गैर कानूनी टैक्स लगाकर उन्हें खत्म कर देगी तो ऐसे में विदेशी कंपनियां अपने पैर आसानी से पसार लेंगी। Bharat में महंगाई अपने चरम पर पहुंच जाएगी। जब पूरे बाजार पर विदेशी कंपनियों का अधिकार होगा तो ये बाजार की कीमत अपने अनुसार ही तय करेगी। ये कंपनियां कभी ग्राहक को ध्यान में रखकर अपना व्यवसाय नहीं करने वाली, इन्हें तो केवल अपना मुनाफा कमाना है। भारतीय किसान कम कीमत पर अपनी फसल बेचने को मजबूर हो जाएगा। ये विदेशी कंपनियां अपने मुनाफे के लिए ही Bharat में अपने पैर पसारना चाहती हैं। कई भारतीय मंत्रियों को इन कंपनियों ने इसके लिए घूस दी है। इसका खुलासा ये कंपनियां खुद कर चुकी हैं। ऐसे में आप कैसे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कंपनियां किसानों की फसल को उचित दामों पर खरीदेंगी? देश की जनता महंगी वस्तुएं खरीदने पर मजबूर होगी। जब किसान अपना माल सिर्फ इन कंपनियों को बेचेगा तो आम आदमी इन कंपनियों से ही अपने दैनिक जीवन का सामान खरीदने पर मजबूर होगा। ये कंपनियां विदेशी माल को भी आसानी से Bharat के बाजारों में खपा देंगी।
हम साथ साथ में कई कॉलर जुड़े हैं, उनके पास भी चलेंगे, लेकिन समय की कमी के कारण हम कहेंगे कि कम शब्दों में अपनी बात को रखें। नमस्कार, बोलिए।
जय हिंद सर।
हाँ,
जय हिंद सर।
जय हिंद, बोलिए।
सुशील गुप्ता जयपुर से।
हाँ,
ये सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपन WalMart और ये इसके लिए देख रहे हैं तो इसके अंदर तो क्या नाम है Congress पार्टी स्वयं इन्वॉल्व है, क्योंकि अभी आपके बाड्रा ने और राहुल Gandhi ने काफी जमीन खरीद रखी है, तो एक तरीके से राजनीतिक तौर पर तो इनने देश को हथिया ही रखा है।
हम्म हम्म
दूसरा व्यापार के तौर पर भी ये देश को हथियाना चाहते हैं और व्यापार के तौर पर जब देश को हथिया लेंगे तो हम Congress के आर्थिक रूप से गुलाम हो जाएंगे और आर्थिक रूप से गुलामी प्राप्त करने के बाद में हम इनका कुछ नहीं कर सक पाएंगे। इसलिए सबसे पहले हमको ये चाहिए कि इस Congress को सत्ता से बाहर निकाल करके बाहर करना चाहिए और उसके बाद राष्ट्रभक्तों को इस देश को सौंपना चाहिए।
धन्यवाद। अगले कॉलर, नमस्कार।
हाँ नमस्कार सर, मैं दिलीप पंजाबी बोल रहा हूँ उल्हासनगर से।
हाँ
सर ये lbt की शुरुआत हमारे उल्हासनगर शहर से ही हुई थी और इस हड़ताल में हमारे उल्हासनगर व्यापारी बहुत कम साथ दे रहे हैं सर।
हाँ, हम्म
हमारा Bharat देश जो सोने की चिड़िया कहा जाता था, आज की तारीख में हमारे Bharat देश को भ्रष्टाचार का देश कहा जाता है।
हम्म बिल्कुल,
और ये Congress सरकार जो हमारे देश को दीमक की तरह चाट रही है, हम इनको छोड़ेंगे नहीं सर।
धन्यवाद। हम उपाय भी देख लेते हैं कि क्या उपाय हो सकते हैं। देखिए,
सरकार तुरंत lbt को वापस ले। व्यापारियों पे local body tax लागू करना एक तरह से छोटे व्यापारियों की कमर तोड़ने का आसान तरीका है। अगर वाकई सरकार इन व्यापारियों का भला चाहती है तो तुरंत lbt को वापस लिया जाए। रिटेल में FDI वापस लेने के लिए भी विरोध हो। अगर रिटेल में FDI लाते वक्त इनका व्यापक विरोध प्रदर्शन होता जिससे सरकार की जड़ें हिल जाती, तो सरकार रिटेल में FDI को तुरंत वापस ले लेती, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब एक बार फिर lbt और रिटेल में FDI के खिलाफ खड़ा होने की जरूरत है। सरकार प्रदर्शन कर रहे व्यापारियों से तुरंत बात करे। अभी तक आम जनता पूरी तरह से इन व्यापारियों के समर्थन में नहीं आई है, लेकिन अगर सरकार ने व्यापारियों की बात नहीं सुनी तो आने वाले वक्त में ये प्रदर्शन आम जनता तक पहुंच जाएगा। विपक्षी पार्टियां lbt के खिलाफ खड़ी हों। देश की विपक्षी पार्टियों का देश के इन व्यापारियों के खिलाफ खड़ा होना बेहद जरूरी है, नहीं तो देश की आम जनता में यह संदेश जाएगा कि सरकार और विपक्ष मिलकर देश को लूट रहे हैं। स्वदेशी संस्थाएं आगे आकर व्यापारियों के साथ खड़ी हों। देश में कई ऐसी स्वदेशी संस्थाएं हैं जो स्वदेश निर्मित चीजों के बारे में जागरूकता पैदा करती हैं, तो ऐसे में जरूरत है कि ये संस्थाएं आगे आकर भारतीय व्यापारियों के पक्ष।
ये पूरा मुद्दा हमने आपके सामने रखा। हम दोबारा कहते हैं कि वैसे तो हम टैक्स का समर्थन ही नहीं करते, क्योंकि जिस देश का लाखों करोड़ रुपया विदेश में पड़ा हो वहां पर टैक्स लेने की जरूरत ही क्या है। जो भी आपको हिम्मत दिखानी है, जो भी आपको पृथ्वीराज चौहान जैसे लोगों को या Bharat के फाइनेंस मिनिस्टर को हिम्मत दिखानी है, तो हिम्मत विदेश में पड़े हुए Bharat के लाखों करोड़ रुपए को वापस लाने के लिए दिखाएं। 30 सालों तक तो इस देश में कोई टैक्स ही नहीं लगेगा। इस देश में लगातार 30 सालों तक आप फ्री में शिक्षा दे पाएंगे। इस देश में कोई बेरोजगार नहीं रहेगा, क्योंकि उस टैक्स से आने वाले कई उद्योग यहां पर लगेंगे। लेकिन ये करने के बजाय एक तरीके से दीमक की तरह आम आदमी के जीवन को कुतड़ा जा रहा है। अलग अलग तरीके से लोगों के ऊपर अलग अलग टैक्स लगाकर उनको मजबूर किया जा रहा है कि वो उसी स्थिति में रहे, बल्कि और नीचे जाए और सत्ता के विरुद्ध संघर्ष करने के लिए हौसला ही नहीं जुटा पाए। ये ऐसी लूट केवल एक टैक्स के नाम पर नहीं तो कई प्रकार से चल रही है। इसके विरोध में अगर देश एक साथ एकत्र होकर खड़ा नहीं रहेगा तो निश्चित तौर पर ये लूट नहीं रुकेगी। हम आशा करते हैं कि देश इसको समझेगा। व्यापारियों की आवाज केवल व्यापारियों के लिए नहीं है, क्योंकि जब व्यापारी मारा जाएगा Bharat की अर्थव्यवस्था मारी जाएगी, और Bharat की अर्थव्यवस्था मारी जाएगी तो हमारी आर्थिक आजादी खत्म होगी। अगर हमें आर्थिक रूप से आजाद रहना है और हमें लोकतांत्रिक तरीके से आजाद रहना है तो हमें आर्थिक आजाद रहना भी उतना ही जरूरी है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।